आज हम जानेंगे कि इंसुलिन को हमें कैसे स्टोर करना चाहिए इंसुलिन पेंस को हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं और नीडल्स को किस तरह से दिस्पोज करना चाहिए इंसुलिन थेरिपी डाइबिटीज मैनेजमेंट का एक बहुत ही इंपोर्टन हिस्सा है पर जब भी लोग insulin के बारे में सुनते हैं, वे बहुत जादा घबरा जाते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि insulin उन्हें सिरिंजिस से ही लेना पड़ेगा और insulin लेने के new devices और new techniques के बारे में उन्हें कोई knowledge नहीं होती इस वीडियो से आज हम आपको insulin technique के बारे में समझाएंगे जिससे आप insulin बहुत easy way में pens के through ले पाएंगे insulin purchase करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जादा ज़रूरी है आप insulin purchase करते टाइम अपने insulin pen में लिखे हुए name and type को prescription में लिखे हुए name and type से जरूर टाली करें insulin की expiry date भी जरूर पड़ें जो की pen में हमेशा लिखी होती है insulin की appearance पर भी ध्यान देना जरूरी है यह ध्यान दे कि insulin pen में किसी भी तरह का lump या फिर discoloration visible ना हो आईए जानते हैं insulin purchase करने के बाद उसे store करने का सही तरीका क्या है आप अपने new pens और sealed cartridges को हमेशा refrigerator में 2-8 degree centigrade के तापमान पे रखें ध्यान रहे इसे freezer या chill tray में ना रखें insulin अगर जम जाएगी तो खराब हो जाएगी अमारी advice यह है कि आप insulin pens को एक plastic container में रख कर fridge में रखें पैन एक बार open करने के बाद जब आप उसे use करना start कर दें तो उसे fridge में रखने की ज़रूरत नहीं है आप उसे room temperature पे 30 degree से कम तापमान पर रख सकते हैं आए जानते हैं insulin inject किस तरह से करना है new pens को insulin लगाने के 20-30 minutes पहले fridge से निकाल ले क्योंकि insulin store cool temperature में की जाती है पर लगाई room temperature में जाती है अगर आपकी insulin cloudy है तो उसे लगाने से पहले properly mix करना ज़रूरी है क्योंकि वो नीचे settle हो जाती है cloudy insulin को mix करने के लिए आप insulin pen को अपने palms में slowly 10 बार roll करें और दस बार उपर से नीचे turn करें insulin pen के 3 parts होते हैं first part है ये इसे कहते हैं dialer इस part की help से आप insulin की doses set कर सकते हैं ये insulin pen का second part है जिसे cartridge कहा जाता है यहाँ पर insulin filled होती है और ये third part है जहां पर हम needles को fix करते हैं needle का जो lower cover है उसे remove करें और इस needle को pen में fix कर दें इसे आप clockwise rotate करें जैसे आप किसी bottle का cap fix करते हैं जब तक ये rotate होना बंद हो जाए इसके बाद आप ये outer cover निकालके save कर ले रख ले और inner cover भी remove कर दें insulin pen में needle fix करने के बाद pen को prime करना बहुत important है insulin pen को prime करने के लिए सबसे पहले आप dialer की help से two units set करें दो unit set करने के बाद आप pen को इस तरीके से hold करें नीदल आपकी उपर face करनी चाहिए after holding the pen like this आप pen को slightly इस तरह से tap करें और फिर press करें अगर आप insulin के drops needle में देख पाएं तो that means आपका pen ठीक से work कर रहा है और air bubble नहीं है insulin pen prime करने के बाद next step है insulin dose inject करना जो भी आपकी prescribed dose है आप उसे dialer की help से pen में set करें for example अगर आपको 10 units set करना है तो आप 10 units arrow के सामने set करें dose set करने के बाद आप pen को अपनी मुठी में पकड़ें thumb आपने straight रखना है pen को पकड़ने के बाद आप जिस एरिया में भी insulin लगा रहे हैं उस एरिया को thumb and first finger से थोड़ा सा pinch करें and pen को 90 degree angle पे insert करें insulin pen skin में insert करने के बाद आप plunger properly press करें till the time आपका dialer zero पे आके रुख जाए 10 seconds तक hold करने के बाद आप thumb remove करें और slowly pen को skin से बाहर निकालें एक बात का ध्यान रखें कि needles को multiple times ना यूज करें इसे एक ही बार यूज करके आप dispose कर दें अब जानते हैं insulin आप किन-किन जगों पर लगा सकते हैं insulin आप चार जगों पर लगा सकते हैं सबसे पहली जगे है abdomen या फिर पेट में ये इंसले लगाने की best side कहलाती है पेट में जब आप insulin लगाना चाहते हैं तो नाभी के चारो तरफ दो इंच का gap छोड़के आप पूरा पेट कवर कर सकते हैं second area होता है thighs, thighs में आप upper और outer area जो होता है thighs का उसे यूज कर सकते है insulin लगाने के लिए third area है arms, arms का हमेशा back side यूज करना चाहिए insulin लगाने के लिए अपने कंधे और कोहनी के बीच का area आप यूज कर सकते है insulin लगाने के लिए and fourth area होता है buttocks या फिर hip, hip को अगर चार हिस्सों में बाटेंगे तो बाहरी उपरी चौथा हिस्सा आप यूज कर सकते है insulin लगाने के लिए insulin injection sites को effectively यूज करने के लिए जरूरी है कि आप पूरा area इस्तमाल करें अपने insulin shots को एक ही area पे concentrate ना करें इससे lump form होने के chances काफी कम हो जाते हैं for example अगर आप दिन में दो या तीन shots insulin के लेते हैं तो आप यह कर सकते हैं कि morning shots आप पेट में लगा ले और night वाले doses आप 20 में ले ले अब जानते हैं यूज नीडल को dispose करने का सही तरीका क्या है इंसुलिन इंजेक्ट करने के बाद आप नीडल को पैन में लगा ना रहने दें आप नीडल की outer white cap को इंसुलिन नीडल के ऊपर fix करें और उसे रोल करके anti-clockwise रोल करके पैन से बाहर निकाल दें नीडल को dispose करने के लिए उसे डारेक्ली dustbin में थ्रू ना करें या फिर आप flush ना करें नीडल को प्रॉपरली आप किसी हार्ट प्लास्टिक बॉटल जिसे आप पिछका ना सकें उसमें कलेक्ट करें जब वो बॉटल 3-4 फिल हो जाए तो उसे आप सील करके फिर dispose off कर सकते है इंसुलिन इंजेक्शन टेक्नीक के बारे में अगर आपके कोई और सवाल हूँ तो आप कमेंट बॉक्स में अपने questions हमें भेज सकते हैं